नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। तो बच्चों, अमृता भाग एक का हम लोग पढ़ रहे थे षष्ठ पाठ सुभाषितानी। सुभाषितानी में हम लोगों ने देखा कि बहुत सारी सुंदर सुंदर कथनें आई, जिसका अर्थ किए, सरलार्थ को देखे, कुछ व्याकरण भाग को भी देखे। उससे आगे बढ़ते हुए हम लोग प्रश्नोत्तरी में प्रवेश किए। प्रश्नोत्तरी में बहुत सारे मौखिक प्रश्न भी थे, लिखित प्रश्न भी थे। अब हम लोग इस पाठ से जुड़े हुए चौथे प्रश्न की ओर चलते हैं। तो चौथे प्रश्न में कहता है कि दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखें। प्रश्न जो दिया गया है उसका उत्तर हमें लिखना है। पहले भी हम लोग पढ़ चुके हैं। प्रश्न है क, किसके लिए संपूर्ण पृथ्वी परिवार के समान है? तो बच्चों, किसके लिए संपूर्ण पृथ्वी परिवार के समान है? ऊंचे विचार वाले व्यक्तियों के लिए। जो व्यक्ति उदार होते हैं, उदार चरितानाम तु वसुधैव कुटुंबकम।
मेरा उसमें होगा तो अथी कर दीजिए लॉग आउट में।
ऊंचे विचार वालों के लिए, जो व्यक्ति उदार हैं, जिनका विचार ऊंचा है, उनके लिए पूरे संसार, पूरी पृथ्वी जो है अपने परिवार के समान है। प्रश्न ख, विद्या किसे प्राप्त नहीं होती? विद्या किसे प्राप्त नहीं होती? विद्या किसे प्राप्त नहीं होती? तो सुखार्थी न कुतो विद्या, विद्यार्थी न कुतो सुखम। तो किसे नहीं होती है विद्या? किसे प्राप्त नहीं होती है? सुख चाहने वालों के लिए।
सुख चाहने वालों के लिए, सुख चाहने वालों के लिए विद्या प्राप्त नहीं होती। सुखार्थी न कुतो विद्या। अगला है ग, किस प्रकार की वाणी बोलनी चाहिए? किस प्रकार की वाणी बोलनी चाहिए? किस प्रकार की वाणी बोलनी चाहिए? तो बच्चों, हम लोगों ने सुभाषितानी में पढ़ा कि किस प्रकार की वाणी बोलनी चाहिए। सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात न ब्रूयात सत्यम अप्रियम। सत्य बोलो, प्रिय बोलो, अप्रिय सत्य जो हो वह नहीं बोलना चाहिए। तो क्या बोलना चाहिए? सत्य एवं प्रिय। सत्य एवं एवं प्रिय बोलना चाहिए। सत्य एवं प्रिय बोलना चाहिए। सत्य बोलो, प्रिय बोलो। अगला प्रश्न घ, कौन सभी जगह पूजा जाता है? कौन सभी जगह, कौन सभी जगह पूजा जाता है? पूजा जाता है। तो कौन सभी जगह पूजा जाता है? विद्वान सर्वत्र पूज्यते, स्वदेशे पूज्यते राजा, विद्वान सर्वत्र पूज्यते। जो विद्वान होते हैं वे सभी जगह पूजे जाते हैं।
विद्वान सभी जगह पूजा जाता, पूजे जाते हैं, होना पूजे जाते हैं। विद्वान सभी जगह पूजे जाते हैं। अगला है अंग, विद्या से क्या प्राप्त होती है? विद्या से क्या प्राप्त होती है? तो बताइए कि विद्या से क्या प्राप्त, विद्या से क्या प्राप्त होती है? प्रश्नवाचक चिन्ह। तो हम लोग जानते हैं कि विद्या ददाति विनयम, विद्या ददाति विनयम, विद्या से हमें विनम्रता प्राप्त होती है, विद्या हमें विनम्र बनाती है। तो इसका उत्तर होगा कि विद्या से, विद्या से विनम्रता, विनम्रता प्राप्त होती है। विद्या से विनम्रता प्राप्त होती है, अर्थात लोग विज्ञ हो जाते हैं। तो बच्चों, अब हम लोग विलोम शब्द के बारे में देखते हैं कि विलोम शब्द क्या होता है। जैसे बड़ा, इसका विलोम क्या होगा? छोटा। बड़ा का विलोम छोटा। अमीर का विलोम गरीब। इसी तरह से अपने पाठ्यपुस्तक के प्रश्नोत्तरी में आए हुए प्रश्न पाँच में हम देखते हैं विलोम शब्द। विलोम विपरीतार्थक, विपरीतार्थक, विपरीत अर्थ रखने वाला शब्द शब्द लिखें। उल्टा लिखना है, जैसे सत्यम, सत्यम का मतलब सत्य, इसका विपरीत क्या होगा? यदि इसमें अ उपसर्ग लगा देते हैं, उपसर्ग लगा देते हैं, बाकी वही रहेगा, असत्यम, सत्यम का असत्यम, सत्य का असत्य। प्रियम, प्रियम मतलब प्रिय, इसमें भी अप्रियम, अ लगा देंगे, इसका उल्टा हो जाएगा अप्रियम, प्रियम का अप्रियम। तीसरा है सुखम। सुखम का उल्टा तो हम लोग सब जानते हैं, सुखम मतलब सुख, सुखम सुख, इसका क्या हो जाएगा? दुखम, दुख। सुखम का सुख, दुखम का दुख। विद्वान, विद्वान बहुत पढ़ा लिखा हुआ, विद्वान, विद्वान का हो जाएगा मूर्ख, विद्वान का मूर्ख। ज्ञानम, ज्ञानम, इसमें भी अ लगा देने पर अज्ञानम, अज्ञानम, ज्ञानम का अज्ञानम। पापम, पापम पाप, पापम का पुण्यम, पापम का पुण्यम। आत्मनः, सातवां है आत्मन, आत्मन परमात्मन, परमात्मन। तो बच्चों हम देखें कि उल्टा शब्द सत्य का झूठ अर्थात सत्यम असत्यम, प्रियम प्रिय का अप्रिय, प्रियम अप्रियम, सुखम सुख, दुखम दुख, विद्वान जो बहुत पढ़ा लिखा हो, मूर्ख जो कुछ नहीं जानता हो, कुछ नहीं समझ पाता हो, पापम, पापम का पुण्यम, पाप क्या है? परोपकाराय पुण्याय पापाय परपीड़नम। दूसरे को परोपकार करना पुण्य है और दूसरे को कष्ट देना पाप है। आत्मनः अपना, परमात्मनः दूसरे का। अब चलते हैं रिक्त स्थानों को भरें। तो बच्चों छठा प्रश्न हम लोगों के सामने है, रिक्त स्थानों को भरें। जो स्थान खाली है उसमें कौन ऐसा शब्द का चयन करके भर दें कि वह एक सूक्ति के छोटा सा रूप, माने पूरा तो नहीं कह सकते हैं, एक छोटा सा रूप भी हो सकता है। तो पहला क में है सताम विभूतयः, सताम विभूतयः। तो क्या इसमें हम लोग भर सकते हैं? सोचिए, बताइए। सताम विभूतयः परोपकाराय, परोपकाराय, परोपकाराय। अब यह वाक्य पूरा हो चुका है। परोपकाराय सताम विभूतयः। सज्जन लोग की जो विभूति है, जो संपत्ति है, वो क्या है? परोपकार है। विद्वान खाली स्थान है, यहाँ भरना है। विद्वान सर्वत्र, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, विद्वान सभी जगह पूजे जाते हैं। जो विद्वान होते हैं वो सभी जगह, सर्वत्र सभी जगह पूजे जाते हैं। अब यहाँ है परम सुखम, यहाँ क्या भराएगा? परम सुखम न संतोषात, न संतोषात, न संतोषात परम सुखम, न संतोषात परम, संतोष से बढ़ के जो है कोई सुख नहीं है, इसलिए न संतोषात परम सुखम। विद्या ददाति विनयम, विद्या ददाति विनयम। तो अब हम लोग जब वाक्य को पूरा करते हैं तो देखते हैं कि परोपकाराय सताम विभूतयः, परोपकार सज्जनों की संपत्ति होती है। विद्वान सर्वत्र पूज्यते, विद्वान सभी जगह पूजे जाते हैं। सर्वे सन्तु निरामया, यह सभी निरोग हों, सभी क्या हों? निरोग हों। न संतोषात परम सुखम, संतोष से बढ़कर कोई सुख नहीं है। संतोष, संतोषात पंचमी विभक्ति है, संतोष से बढ़कर कोई सुख नहीं। विद्या ददाति विनयम, विद्या ददाति विनयम, विद्या विनम्रता को देती है। तो बच्चों सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित को सुमेलित करें। सातवां, निम्नलिखित निम्नलिखित शब्दों को निम्नलिखित शब्दों को सुमेलित करें। मिलाना है। निम्नलिखित शब्दों को सुमेलित सुमेलित करें। निम्नलिखित शब्दों को सुमेलित करें। मिलाना है। इधर जैसे दिया हुआ है ज्ञान भार, ज्ञान भार। अब ये किसमें जाकर मिलेगा? दूसरा उदार चरितानाम, उदार चरितानाम, उदार चरितानाम तू। बाकी इसको मिलान करना है। तीसरा, तीसरा है स्वदेशे पूज्यते, स्वदेशे पूज्यते, स्वदेशे पूज्यते। कहाँ जाकर मिलेगा तीसरा? चौथा, स्वदेशे पूज्यते के बाद है भुभुक्षिता किं न, भू भुभुक्षित, भुभुक्षित, भुभुक्षित किं न, भुभुक्षितः किं न। पांचवा सुखार्थी न, सुखार्थी न, सुखार्थी न, सुखार्थी न। अब मिलान करना है इधर क वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव वसुधैव कुटुंबकम, वसुधैव कुटुंबकम। ख क्रिया बिना, ख क्रिया विना, क्रिया विना। ग कुतो विद्या, ग है कुतो विद्या। घ राजा, घ राजा, घ राजा। अंग, अंग में क्या है? अंग करोति पापम, करोति पापम, करोति पापम। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि बार बार वही श्लोकांश जो है वह इधर से उधर आ रहा है। तो अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ा उसके आधार पर अब हम इसका मिलान किस प्रकार से करेंगे। ज्ञान भारः, इसे जब आगे ले जाते हैं तो क्या होता है? ज्ञान भारः क्रिया बिना, ज्ञान भारः क्रिया बिना हो गया। उदार चरिता नाम तू, क्या होगा बच्चों? उदार चरिता नाम तू वसुधैव कुटुंबकम। इसका कि ख कहाँ मिलेगा? दूसरा वाला क में। स्वदेशे पूज्यते राजा, स्वदेशे पूज्यते राजा। बुभुक्षिता किम न करोति पापम, कहाँ है? किम न करोति पापम। सुखार्थी न कुतो विद्या, सुखार्थी न कुतो विद्या। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि श्लोक का जो थोड़ा थोड़ा रूप है वह अलग हो चुका है, टूटा हुआ है, जिसे हमें मिलान करना है। तो ज्ञान भारः तो पहले ही हम लोग पढ़ चुके हैं बच्चों, जानते हैं कि ज्ञान भारः क्रिया बिना उदार चरितानाम तु वसुधैव कुटुंबकम स्वदेशे पूज्यते राजा भुभुक्षितः किं न करोति पापम सुखार्थी न कुतो विद्या। इसका मतलब हुआ कि ज्ञान भारः क्रिया बिना, जो हम लोग पढ़ते हैं, लिखते हैं, ज्ञान अर्जन करते हैं, यदि वह क्रिया के रूप में आचरण में नहीं उतारते हैं तो वह भार के समान है। ज्ञान भारः क्रिया बिना, उसे आचरण में उतारना चाहिए। और उदार चरितानाम तु वसुधैव कुटुंबकम, ऊंचे विचार वाले जो व्यक्ति होते हैं उनके लिए पूरी पृथ्वी परिवार के समान है।
तीसरा, स्वदेशे पूज्यते राजा, राजा अपने देश में पूजे जाते हैं। बुभुक्षिता किम न करोति पापम, जो भूखा व्यक्ति है वह क्या पाप नहीं कर सकता। सुखार्थी न कुतो विद्या, सुख चाहने वाले को विद्या कहाँ। अब चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न है और वह इस पाठ का अंतिम प्रश्न होगा। तो ये एक दो तीन चार पाँच, पांच वाक्यों का निर्माण करना है। तो पहले हम समझते हैं राजा। राजा पर एक वाक्य का निर्माण करें, जैसे राम, राम राजा को नृप भी कहते हैं। राम एकः राजा आसीत् या नृपः आसीत्। राजा आसीत् थे। राम एक कह राजा आसीत्, राम एक राजा थे या राम एक राजा था। तो यहाँ आदर्श सूचक के लिए हम लोग राम एक राजा आसीत्, राम एक राजा थे। विद्वान, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, विद्वान सर्वत्र, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, विद्वान सर्वत्र पूज्यते। स्वदेशे, स्वदेशे पूज्यते राजा, स्वदेशे पूज्यते, स्वदेशे पूज्यते राजा। यहाँ भी आ गया राजा, स्वदेशे पूज्यते राजा, तो इसको चेंज कर देते हैं, स्वदेशे पूज्यते राजा, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, स्वदेशे पूज्यते राजा। सुखिनः सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे भवन्तु सुखिनः। विद्या ददाति विनयम। विद्या विद्या ददाति विनयम। विद्या ददाति विनयम। हो गया। राजा रामः एकः राजा आसीत्, विद्वान सर्वत्र पूज्यते, स्वदेशे पूज्यते राजा। सुखिनः सर्वे भवन्तु सुखिनः, विद्या ददाति विनयम। इस तरह से हम लोग पूरे पाठ में सर्वप्रथम सुभाषितानी का पाठ किया, उसके अर्थ को जाने, उसके व्याख्या को जाने। तत्पश्चात इसमें आए हुए व्याकरण पाठ, व्याकरण को देखे, प्रश्नोत्तरी को देखे, सभी को देखते हुए पाठ के अंतिम प्रश्न को भी हम लोग हल कर चुके हैं। तो बच्चों, आपसे आशा करते हैं कि इस सुंदर उक्ति को, सुभाषितानी पाठ को जो हम लोग पढ़े, तो पढ़ने की अपेक्षा यदि इसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें, इससे प्रेरणा यही मिलती है कि इसको अपने जीवन में उतारा जाए। जैसे कि राजा और विद्वान की तुलना नहीं हो सकती, उसी तरह हम लोग विद्वान बने। हम लोग का सोच हो कि सभी सुखी हो, सभी निरोग हो। यदि हम विद्या अध्ययन करते हैं तो हमें विद्यार्थी बनने के लिए विनम्र बनना होगा। इस तरह से बहुत सारे इसमें जो शब्द हैं, वाक्य हैं, अनुकरण करने योग्य हैं। आशा करते हैं कि इसे हम लोग अपने आप के जीवन में उतारने का प्रयास करते हैं और इसी आशाओं के साथ पुनः हम अगले वर्ग में मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।